नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में शुरू हुआ दूसरे चरण का मतदान। Bihar में दूसरे चरण में चौरानवे विधानसभा सीटों के लिए कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच मतदान करवाया जा रहा है, जिसके तहत राजधानी पटना समेत मतदान वाले सत्रह जिलों के कई मतदान केंद्रों पर सुबह से ही मतदाताओं की कतार देखने को मिली। राज्य निर्वाचन कार्यालय के अनुसार जिन चौरानवे सीटों के लिए इकतालीस हजार छह सौ बासठ मतदान केंद्रों पर वोटिंग सुबह सात बजे से शुरू हो गई है, जो शाम छह बजे तक जारी रहेगी। हालांकि सुरक्षा कारणों की वजह से खगड़िया जिले के बेलदौर और अलौली विधानसभा क्षेत्र, दरभंगा जिले के कुशेश्वर स्थान और गौरा बौराम राज्यसभा क्षेत्र, मुजफ्फरपुर जिले के मीनापुर, पारो और साहिबगंज तथा वैशाली जिले के राघोपुर विधानसभा क्षेत्र में मतदान पहले समाप्त की जाएगी। आपको बता दें, सभी विधानसभा क्षेत्रों में शांतिपूर्ण मतदान के लिए सुरक्षा के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। सभी मतदान केंद्रों पर पुलिस बल की बड़े स्तर पर तैनाती की गई है। कोविड नाइन्टीन के माहौल में हो रहे देश के पहले बड़े चुनाव में मतदाताओं और मतदान कर्मियों के संक्रमण से बचाव के लिए भी व्यापक इंतजाम किए गए हैं। नीतीश, तेजस्वी, तेज प्रताप और RabriDevi ने भी किया वोट। Bihar में दूसरे चरण में चौरानवे सीटों पर वोटिंग प्रक्रिया जारी है। इसी क्रम में राघोपुर, खगड़िया, बेगूसराय, हाजीपुर, वैशाली, पटना, राजेंद्र नगर, हसनपुर, छपरा और कांटी में तमाम जगह पर वोट आज डाले जा रहे हैं। कई बूथों पर सुबह से ही लोगों की लंबी लंबी कतार देखने को मिल रही है। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और राजद नेता Tejashwi yadav, TejPratapyadav और उनकी मां RabriDevi ने भी इस बार अपना वोट दिया है। सभी नेताओं ने प्रदेश के जनता से वोट डालने की अपील भी की। इतना ही नहीं, नित्यानंद राय हाजीपुर विधानसभा क्षेत्र से मतदान दिया है। वहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दीघा के एक सरकारी स्कूल में दूसरे चरण में अपना वोट डाला है। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने सभी लोगों से वोट का इस्तेमाल करने की अपील भी की। Bihar के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने भी दूसरे चरण में राजेंद्र नगर में वोट डाला। आज की वोटिंग से तय होगी कई युवा नेताओं की किस्मत। Bihar में दूसरे चरण का चुनाव युवा नेताओं की किस्मत लिखने वाला है। आज के चुनाव में सबसे अधिक युवा उम्मीदवार मैदान में है। केवल एनडीए और महागठबंधन में ही नब्बे की संख्या में उम्मीदवार है। इसके साथ ही दूसरी राजनीतिक दल और निर्दलीय उम्मीदवार में भी युवाओं की संख्या काफी ज्यादा है। आपको बता दें, महागठबंधन ने छप्पन सीटों में से तैंतीस सीटों पर युवाओं को उतारा है। खास बात यह है कि इन सिटिंग सीटों पर भी उनके ऐसे उम्मीदवार हैं जिनकी उम्र पचास वर्ष से कम है। ऐसे उम्मीदवार की कुल संख्या बयालीस से लेकर चालीस वर्ष तक के सभी उम्मीदवारों को राजनीतिक पार्टी के सबसे कम उम्र के चेतन आनंद और इजराइल मंसूरी भी है। कांग्रेस के खाते में इस चरण की चौबीस सीटें गई हैं, जिसमें से नौ उम्मीदवार केवल चालीस वर्ष से कम के हैं। इसी चरण में युवा कांग्रेस की गुंजन पटेल भी मैदान में है। उनकी उम्र पैंतीस वर्ष के आसपास की है। भाजपा इस चरण में छियालीस सीटों पर चुनावी मैदान में उतरी है। इन सीटों पर पार्टी ने पचास साल से कम उम्र के चौबीस उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। वहीं जदयू की पंद्रह प्रत्याशियों की उम्र पचास साल या उससे कम है। चुनावी नतीजों से पहले बाहर आने की Lalu Prasad Yadav ने जताई इच्छा। चारा घोटाले के मामले में सलाखों के पीछे बंद Lalu Prasad Yadav ने दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में दायर जमानत याचिका पर जल्द सुनवाई का आग्रह कोर्ट में कर दिया है। इसके लिए हाई कोर्ट में आवेदन देने के लिए कहा गया है और साथ ही छह नवंबर को Lalu yadav से संबंधित एक मामले की सुनवाई है। इसी के साथ जमानत याचिका पर भी सुनवाई किए जाने की मांग की है। लालू के अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि Dumka कोषागार मामले में दाखिल जमानत पर जल्द सुनवाई के लिए अर्जेंट मेंशन कर दिया गया है। उन्होंने संभावना जताई है कि यह मामला छह नवंबर को सुनवाई के लिए निर्धारित हो भी सकता है। हाईकोर्ट ने Lalu yadav की सेहत को देखते हुए और सलाखों में रह रहे लोगों की रिपोर्ट तलब करते हुए सुनवाई के लिए छह नवंबर की तारीख निर्धारित की है। उस दिन लालू की जमानत याचिका पर सुनवाई करने का आग्रह किया गया है। लालगंज विधानसभा क्षेत्र के मतदान केंद्र पर ड्यूटी कर रहे बीएसएफ के सब इंस्पेक्टर की गई जान। Bihar विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के तहत आज मतदान करवाए जा रहे हैं। वहीं वैशाली जिले के लालगंज विधानसभा क्षेत्र के मतदान केंद्र संख्या एक सौ इक्यानवे पर सुरक्षा के लिए तैनात बीएसएफ के सब इंस्पेक्टर केआरवाई की जान चली गई। जानकारी के अनुसार उन्हें दिल का दौरा पड़ा था। मतदान की प्रक्रिया शुरू होने के थोड़ी देर बाद ही सब इंस्पेक्टर को सीने में अचानक तेज दर्द शुरू हो गई, जिसकी सूचना उन्होंने अपने बीएसएफ के एक सेंटर भगवानपुर में दी थी। इसके साथ ही तभी सब सेंटर के जवान इलाज के लिए उन्हें हाजीपुर सदर अस्पताल लेकर आए, जहां चिकित्सकों ने उनके गुजर जाने की सूचना दी। अस्पताल ले जाते वक्त ही उनकी जान चली गई। हालांकि स्थानीय लोगों की माने तो पुलिस ने इस घटना के बाद बीएसएफ के जवान का बयान दर्ज करते हुए पोस्टमार्टम की कार्रवाई शुरू कर दी है। जान गंवाने वाले सब इंस्पेक्टर के आर गुजरात बीएसएफ के सब इंस्पेक्टर के पद पर तैनात थे। वो गुजरात राज्य के बड़ोदरा शहर के रहने वाले थे। अररिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ज्यादा मतदान की कही बात। Bihar में दूसरे चरण के लिए मतदान जारी है। वहीं तीसरे आखिरी चरण के लिए राजनीतिक पार्टियों ने भी प्रचार प्रसार की प्रक्रिया जारी कर रखी है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आज अररिया के एक चुनावी रैली को संबोधित करते देखे गए, जहां उन्होंने कहा कि राज्य में पहले से ज्यादा मतदान हो रहा है। वहीं इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष पर भी खूब निशाना साधा, जिसके तहत उन्होंने कहा कि Bihar में जंगल राज और डबल डबल युवराज को नए सिरे से नकार दिया है। उन्होंने कहा कि Bihar में अहंकार हार रहा है, परिश्रम जीत रहा है। आज Bihar में परिवारवाद हार रहा है, जनतंत्र फिर से जीत रहा है। कांग्रेस पर निशाना साधते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि पार्टी ने देश के झूठे सपने दिखाए हैं, इसकी जनता ने उसे सजा दी है। आज पार्टी के लोकसभा राज्यसभा मिलाकर सौ सांसद भी नहीं है। प्रधानमंत्री ने कोविड नाइन्टीन के माहौल में मतदान कराने के लिए चुनाव आयोग को भी धन्यवाद दिया है, जिसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सहरसा में भी चुनावी जनसभा का संबोधन किया। दूसरे चरण के चुनाव से पहले राहुल गांधी ने की Bihar वासियों से अपील। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने Bihar विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान शुरू होने के बाद अपना बयान जारी किया, जिसके बाद उन्होंने कहा कि लोग अपने मताधिकार का उपयोग करें ताकि उनकी पसंद की सरकार बन सके। उन्होंने राज्य में मंगलवार को प्रस्तावित दो जनसभाओं में उनकी तरफ से उठाए जाने वाले मुद्दों का भी उल्लेख किया। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि आज आप सबसे मिलने Bihar के किशनगंज में आ रहा हूं। बढ़ती बेरोजगारी, किसानों पर आपदा, कमजोर अर्थव्यवस्था जैसे कई मुद्दे पर बात होगी। उन्होंने लोगों से अपील की है कि आज Bihar के कुछ जिलों में मतदान का दूसरा चरण है, वोट जरूर दें ताकि आपकी पसंद की नई सरकार बन सके। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar विधानसभा चुनाव के आज दूसरे चरण के तहत सत्रह जिलों की चौरानवे सीटों पर मतदान का आयोजन करवाया गया है। इससे पहले 28 अक्टूबर को पहले चरण के तहत इकहत्तर विधानसभा सीटों पर मतदान करवाए गए थे, जिसमें लगभग पचपन दशमलव छह नौ फीसदी लोगों ने अपने मताधिकार का उपयोग किया था। जिसके बाद अब तीसरे और अंतिम चरण में अठहत्तर सीटों पर मतदान का आयोजन करवाया जाएगा और दस नवंबर को मतगणना होगी। चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar के सत्ता से जाने की फिर कही बात। लोजपा प्रमुख चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar के एक बार फिर से सत्ता से जाने की बात कही है, जिसके तहत आज सत्रह जिलों की चौरानवे सीटों पर मतदान के दौरान आवश्यक कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन भी किया जा रहा है। इसी बीच लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख चिराग पासवान ने अपने चचेरे भाई और सांसद प्रिंस राज के साथ खगड़िया जिला स्थित एक मतदान केंद्र पर अपने मत का प्रयोग करने पहुंचे थे। मतदान के बाद ही पत्रकारों से बातचीत के बाद पासवान ने कहा कि वो लिखित में दे सकते हैं कि दस नवंबर के बाद Nitish Kumar राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे। उन्होंने आगे कहा कि मैं ये लिखित में दे सकता हूं कि दस नवंबर के बाद Nitish Kumar फिर कभी मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। मेरी कोई भूमिका नहीं होगी। मुझे Bihar फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट चाहिए। मैं चाहता हूं कि चार लाख बिहारियों के सुझाव द्वारा तैयार किए गए विजन डॉक्यूमेंट के आधार पर काम हो। इसके साथ ही उन्होंने ट्वीट किया कि आज के मतदान में सभी बिहारियों से अपील है कि खुद पर गर्व करने के लिए अपने मतदान का प्रयोग करें। आने वाले सरकार में Bihar परिवर्तन देखना चाहिए। Tejashwi yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को याद दिलाया छह साल पुराना वादा। Bihar विधानसभा चुनाव के बीच Tejashwi yadav लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मांग करते देखे गए हैं। इसी क्रम में Tejashwi yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा से पहले उन्हें उनके पुराने वादों की याद दिलाई है। आज चौरानवे सीटों पर मतदान की प्रक्रिया के बीच नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav ने प्रधानमंत्री को एक चिट्ठी लिखी। उन्होंने पत्र को ट्वीट करते हुए लिखा, आशा करते हैं कि आप बिहारवासियों से पिछले छह साल में किए गए वादों को भूले नहीं होंगे और उन्हें पूरा करके आदरणीय प्रधानमंत्री जी समस्त बिहारवासी पुनः आपके Bihar आगमन पर हार्दिक अभिनंदन करते हैं। दरअसल राजद नेता ने जो प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखा है उस पर उन्होंने Bihar के विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने का मुद्दा भी उठाया है। उन्होंने प्रधानमंत्री पर तंज कसते हुए कहा है कि दो हजार चौदह से ही बिहारवासी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा। पूरे Bihar को उम्मीद थी कि उसे सवा लाख करोड़ का पैकेज मिलेगा, लेकिन अब तो विशेष राज्य का दर्जा तो दूर विशेष पैकेज तक का अता पता नहीं है। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे आलोक कुमार मेहता की। आलोक कुमार मेहता का जन्म आज ही के दिन साल उन्नीस सौ छियासठ को Bihar में हुआ था। आलोक कुमार मेहता Bihar राज्य से संबंधित एक अनुभवी भारतीय राजनीतिज्ञ है। वो वर्तमान में Bihar भारत के उजियारपुर जिले का प्रतिनिधित्व करते हुए विधानसभा के सदस्य है। वो शुरू में सहकारिता विभाग Bihar भारत दो हज़ार पंद्रह विधानसभा चुनाव में माननीय मंत्री थे, जब तक कि विभाग के लिए उनकी सेवा की अवधि दो हज़ार सत्रह में अचानक समाप्त हो गई। तत्कालीन माननीय मुख्यमंत्री Bihar श्री Nitish Kumar के अप्रत्याशित इस्तीफे के बाद कैबिनेट का विघटन और फिर भाजपा के साथ गठबंधन के बाद एनडीए का नेतृत्व कर रहे हैं। दस राज्यों में चौवन सीटों पर उपचुनाव के लिए वोटिंग जारी। कोविड 19 के माहौल में Bihar विधानसभा चुनाव के साथ साथ देश के दस राज्यों के उपचुनाव का आयोजन भी करवाया जा रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और गुजरात समेत दस राज्यों की चौवन सीटों पर उपचुनाव के लिए वोटिंग प्रक्रिया जारी है। सब चुनाव में मध्य प्रदेश पर सबकी निगाहें हैं, हालांकि उसी पर टिकी हुई है क्योंकि शिवराज सिंह चौहान की सत्ताधारी पर इस बार सवाल उठ सकता है। मध्य प्रदेश में शिवराज का राज बना रहेगा या कमलनाथ का मध्य प्रदेश की कुर्सी दोबारा से मिलेगी, इसका फैसला राज्य के 28 विधानसभा सीटों के मतदाता कर रहे हैं। मतदान केंद्र पर कोविड 19 के प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन किया जा रहा है। इसके साथ ही सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। मध्य प्रदेश में 28, उत्तर प्रदेश में 7, गुजरात में 8, झारखंड में 2, कर्नाटक में 2, नागालैंड में 2, उड़ीसा में 2, छत्तीसगढ़ में 1, हरियाणा में 1, तेलंगाना में 1 विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए वोटिंग जारी है। दुबई के बुर्ज खलीफा पर दिखा Shahrukh Khan का वीडियो। बॉलीवुड के बादशाह Shahrukh Khan ने 2 नवंबर को अपना पचपनवां जन्मदिन सेलिब्रेट किया। Shahrukh Khan के जन्मदिन को खास बनाने में उनकी फैमिली और फ्रेंड्स ने कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्हें लगातार फेमस सेलिब्रिटीज के बधाई संदेश भी आ रहे थे। वहीं Shahrukh Khan इन दिनों अपने परिवार के साथ दुबई में हैं और यहीं पर उन्होंने अपना बर्थडे भी मनाया। इस मौके पर दुबई की इमारत बुर्ज खलीफा पर उनकी तस्वीर दिखाई दी। इस दौरान उनका वीडियो सोशल मीडिया पर भी खूब शेयर किया गया है और इस वीडियो को खुद Shahrukh Khan ने भी शेयर किया है। दुबई की इमारत बुर्ज खलीफा के सामने आई तस्वीर को खुद Shahrukh Khan ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया है। उन्होंने लिखा है कि दुनिया की सबसे बड़ी और ऊंची इमारत पर खुद को देखना बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे दोस्त मोहम्मद अल्लाबर मेरी अगली फिल्म से पहले ही मुझे सबसे बड़ी स्क्रीन पर ले आए। धन्यवाद और लव you all. Dubai में मेरे अपने मेहमान होने के नाते मेरे परिवार वाले से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए हैं और मुझे यह बहुत पसंद आया है। मैं इससे प्यार कर रहा हूँ। आईपीएल के तेरहवें संस्करण में आज एक दूसरे से भिड़ेगी मुंबई और हैदराबाद की टीम। आईपीएल के तेरहवें संस्करण का सीजन बहुत ही ज्यादा रोमांचक हो रहा है। सीजन का आखिरी लीग मैच आज शाम में मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में खेला जाएगा। इस मुकाबले के बाद यह तय हो जाएगा कि आज कौन सी टीम आखिर प्लेऑफ के लिए चौथी टीम फाइनल होगी, जिसके बाद हैदराबाद अगर मुंबई की टीम को आज के मैच में हराने में कामयाब हो जाती है तो सीधे प्लेऑफ में जगह बनाने में कामयाब हो जाएगी और कोलकाता की टीम टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। साल 2020 का टूर्नामेंट खेले गए पिछले बारह सीजन में सबसे ज्यादा रोमांचक रहा है। आखिरी लीग मैच के बाद ही यह तय हो पाएगा कि किन चार टीम ने प्लेऑफ में जगह बनाई है। हालांकि हैदराबाद की टीम अपने प्लेऑफ में पहुंचने की उम्मीद लेकर मैदान में मुंबई के खिलाफ उतरेगी। टीम की हार उसे टूर्नामेंट से बाहर कर देगी और कोलकाता के प्लेऑफ में खेलने का रास्ता साफ हो जाएगा। भारत में कोरोना प्रभावितों की संख्या में हुई गिरावट। देश में कोविड नाइन्टीन प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से बीते चौबीस घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल मिलाकर अड़तीस हजार तीन सौ दस मामलों की पुष्टि की गई है, जिस, जिसके बाद प्रभावितों की कुल संख्या बयासी लाख सड़सठ हजार छह सौ तेईस पर पहुंच गई है। वहीं एक दिन के अंदर चार सौ नब्बे मरीजों की जान चली गई है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर एक लाख तेईस हजार संतानवे पर पहुंच गई है, जिसके बाद अब भारत में सक्रिय मामले घटकर पांच लाख इकतालीस हजार चार सौ पांच पर पहुंच गए हैं। वहीं रिकवरी दर की बात करें तो अब कुल मिलाकर छिहत्तर लाख तीन हजार एक सौ इक्कीस मरीज ठीक हो चुके हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के माहौल में करवाए गए विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में हर बूथ पर कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जारी किए गए प्रोटोकॉल का पालन हो रहा था या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।